Construct a triangle ABC in which AB equal to 3.8 centimeter, angle A equal to 60 degree and AC equal to 5 centimeter. ठीक है, तो क्वेश्चन क्या है? क्वेश्चन कह रहा है कि एक ट्रायंगल कंस्ट्रक्ट करनी है जिसमें जो होता है AB की लेंथ 3.8 होनी चाहिए और एंगल ए कितना 60 डिग्री और AC 5 सेंटीमीटर। तो चलते हैं, इसको ड्रॉ करते हैं। तो देखिए सबसे पहले क्या करेंगे, यहाँ पे हम ए बी लाइन ड्रॉ करेंगे, या मान लेते हैं हमारा क्या है, ए बी है, कोई दिक्कत, पेन से ड्रॉ करता है कि आपको विजिबल हो, दिखाई अच्छे से दे। ठीक है, ए बी हमारा हो गया। अब यहाँ पे 60 डिग्री, तो मान लेते हैं अपने हेल्प से यहाँ पे 60 डिग्री मान लिया। अब लाइन को ड्रॉ किया, ये ए हो गया। अब ए सी जो पॉइंट होगा कहीं इसी लाइन पे लाई करेगा, क्योंकि सी इधर है तो इसी पे मान लेते हैं सी यहाँ पे हो गया, तो सी तो यहाँ पे हमने मेजर कर लिया, 5 सेंटीमीटर हो गया। और उसके बाद इस पॉइंट को और इस पॉइंट को ज्वाइन कर देंगे। ज्वाइन करने के बाद जो है हमारा ट्रायंगल तैयार हो गया। लेकिन इस तरह नहीं, यह हमारा रफ स्केच था, है कि नहीं? इसलिए अब हम चलेंगे इसका एक्चुअल डायग्राम कंस्ट्रक्ट करने। तो देखिए क्या करेंगे, ए भी कितना था 3.8, ठीक है। तो देखिए हम क्या करेंगे, स्केल लेंगे और स्केल लेने के बाद जो है हम कितना 3.8 जो होता है कंस्ट्रक्ट करेंगे, ठीक है। तो देखिए तो 3.8 लाइन 3.3 हो गया, 3.8, 3.8 हो गया, ठीक है। तो यह हमारा हो गया ए हो गया, ये हमारा बी हो गया, ए हो गया और ये बी हो गया, ठीक है। अब क्या करेंगे, ए पर हमें 60 डिग्री का एंगल फॉर्म करना है, एंगल बनाने कैसे करेंगे, तो इसके लिए कोई दिक्कत नहीं करना है। हम क्या करेंगे, ए को सेंटर लेंगे, ए को सेंटर लेके एक सेमी सर्कल या आर्क कट करे, कुछ भी कट करे, ठीक, कट कर दिया। अब क्या करेंगे, ये जो आर्क जो है ए बी लाइन को जहां पे कट किया होगा उसको सेंटर मानेंगे। यहां पे कट किया है, इसको सेंटर मान के एक उस पे आर्क कट करेंगे, और जहां पे आर्क कट करेंगे, कट हुआ होगा, और इस पॉइंट को और इस पॉइंट को जब एक लाइन से ज्वाइन करेंगे तो इसके बीच ये एंगल जो होता है 60 डिग्री फॉर्म हो जाएगा, ठीक है। ये बहुत सारा कंसेप्ट आपको क्लियर किया है कि 60 डिग्री कैसे कंस्ट्रक्ट करें, 30 डिग्री कैसे कंस्ट्रक्ट करें, 90 डिग्री कैसे, मैंने 5 के टेबल में जो भी हो उसको कंस्ट्रक्ट करना कैसे करेंगे with the help of compass. तो इजी है, देखिए प्रोटेक्टर से तो आप सभी कर सकते हैं, लेकिन कंपास से कैसे करें तो आप इसको वीडियो को देख सकते हैं। यहाँ पे आपको क्लियर करिए दिया कि आप क्या करें, एक आर्क कट करें और वो आर्क जो है जहां पे उस लाइन बीसी कट किया उसको आप सेंटर ले लें, और वहाँ से फिर एक आर कट करें सेम रेडियस का, और जहाँ पे कट हुआ होगा उस पॉइंट को और ए बी पॉइंट को ज्वाइन करेंगे तो उसके बीच में एंगल कितना फॉर्म होगा जी, 60। तो अब क्या करेंगे, यहाँ पे एक लाइन लेंगे और ये लाइन को एक्सटेंड कर देंगे, ठीक है, एक्सटेंड कर देंगे कहीं इधर तक, दूर तक। अब यहाँ पे क्या करेंगे, मेजर करें कितना, 5, ठीक है, 5 5। तो देखिए ये मान लेते 5 हो गया, यहाँ तक आ गया 1, तो 5 से, ठीक है, यहाँ पे तो यह हमारा कहीं सी हो गया। तो भैया अब इस लाइन को बीसी कितना होगा, वो तो ये ऑटोमेटिक हो गया, इस सी को और बी को मिला देंगे तो 5 हो गया, 5 सेंटीमीटर, और इसको मिला दिया, इसको जब मिलाएँगे बी और सी को तो यह करीब हमारा आ जा रहा है कितना, 4.5 या 4.6 होगा, उसको कोई दिक्कत नहीं, 4.5 हम लेके चलते हैं, ठीक है, 4.5। और ये एंगल कितना है, ये एंगल हमारा 60 डिग्री है, ठीक है, कोई दिक्कत यहां तक। अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे।